कि जज़ादा नुक्सान पहुचने वाली वीमारिया हैğa रतुवा है और उसके बात पड़ जुनसा आती है और कन्नाल बंट आती है रतुवा जिसको हम रश्ण भी करते हैं वह तीन प्रवरी के पर्थम सब्ता में पीले रत्वा आने के संभावना रहती है और कुछ चेत्रों से पिला रत्वा को रिपोर्ट भी किया गया है पीला रत्वा धारियों में उत्वपन होता है जो पीले इरुडो बिजाड के कार होता है बूरा रत्वा पत्यों परुद्वन होता है जिनके भूरे इरुडों बिजाड होते है और काला रत्वा तने और उग्र अवस्था में पत्यों परुद्वन होता है जिनके काले इरु यादाना बनने के बाद ही की जा सकती है, पढड जूलसा भी काफी महतरपुड बीमारी है, जो गेहूं में निचली पत्तियों पर भूरे और पीले रंग के धब्ब आ चकत्ते के रूप में उत्पन होती है, और उग अवस्था में पूरी पत्तियों पर फैल जाती है, पत्य करना जोल है, जिसका दस्मुलव एक परस्त का घोल का छिड़काओ किसान भायों को करना चाहिए, अगर रोग की उग रवस्था है, ज्यादा फैल लाहा है, तो दूसरा छिड़काओ 15 दिन के बाद करें, दूसरी चीज यह है कि अभी आप गयों की फसल लगा चुके हैं, तो बीज सीट ट्रीटमेंट जो होता है, वो कई परकार की बीमारियों से बचाता है, अगर आप अपने बीज को बोने से पूर उसका सीट ट्रीटमेंट करते हैं, तो आप करनाल बंड से भी आप उसको बचा सकते हैं, और पढ जुलसा से भी बचा सकते हैं, तो बीज उप जो अबसे ज्यादा निमारी को अधा इस वे न नाय्टोजन, जो भी बैग्यानी को दोरा अंसंसित मात्रा-गेहुं में नाय्टोजन परयोक करने की है, उसी का परयोक करें, क्योंकि यह बीमारियों को बढ़ाने में काफी सहायक होती है.